Hey guys welcome back to my channel और करने जा रही हूँ unboxing सिलाई मशीन की। और जनरली आप सभी के घरों में होती है नॉर्मल सिलाई मशीन, ये भी नॉर्मल ही है, इसे अम्ब्रेला कहते हैं, थोड़ा टेलरिंग यूज़ के लिए भी है, बट मैं तो नॉर्मल यूज़ के लिए इसको लेके आई हूँ। तो ये मिला है छोटा सा टूल बॉक्स, इसमें ये यार, इसमें मशीन का तेल डालेंगे और ये दो स्क्रू मिले, एक छोटा बड़ा इंची टेप आ गया है, दो बॉबिन आ गई है और मशीन की दो सुई दी है और वो एक दिया है जो रील के नीचे अपन को लगाना है। तो पहले मुझे लगा कि इसकी unboxing शायद मेरे हस्बैंड ही करेंगे, बट वो कहते कि नहीं नहीं तू ही कर, तेरे को ही है ज़्यादा, मशीन लाओ मशीन लाओ मशीन लाओ, ले कर unboxing. तो फिर वो बनाने लग गए वीडियो, मैंने unboxing शुरू कर दी। और ये देखो यार बॉक्स, मतलब किसी भी चीज़ की जो पैकिंग वैकिंग है ना बड़ी अच्छी आती है, मतलब मज़ा ही आता है किसी भी चीज़ की पैकिंग को खोलने के लिए। इसका सामान है अभी इसको कसना पड़ेगा, मतलब रील वील लगाने के लिए है ये। जो नॉर्मल मशीन होती है और इसमें ना मुझे कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं लगा, बस थोड़ा बहुत लगा, मतलब सिंपल ही चीज़ें है ना, जैसे आप उसमें करते हो धागा वागा डालते हो, सब सेम ही है इसमें, है ना, ऐसा कोई स्पेशल नहीं है। तो बस बात ये है कि वो जो नॉर्मल यूज़ वाली आती है और ये थोड़ा टेलरिंग पर्पज़ के लिए बनाई गई है, umbrella sewing machine कहते हैं ये, इसके पैरदान में लगेंगे कुछ सामान वो है, चाहो तो पैरदान भी लगा लो, मोटर भी लगा लो, सब आपकी चॉइस है। बट ना मुझे मोटर लगानी है ना पैरदान लगाना है, मुझे तो हैंड जो हाथ से चलाते हैं ना वैसी वाली मशीन इसको रखना चाह रही हूँ मैं, पैरदान नहीं लगाना चाह रही हूँ क्योंकि मुझे रूम में नहीं रखनी ये सब चीज़ें। कभी भी उठाओ और अपने हिसाब से मतलब कहीं भी बैठ के आपको सिलना है करना है, जैसे मान लो कमरे में अंधेरा है तो यहाँ उजाले में आके सिल लो, और जैसे सर्दियों में धूप आ रही है मन करा ना कुछ भी अपना मतलब उधड़ा पुधड़ा टूटा फूटा कुर्ते की फिटिंग कर रहे हैं, बना रहे हैं, बिगाड़ रहे हैं, बस यही सब है ना अपने तो। पहले मैंने बोला था मेरे हस्बैंड को कि मुझे सिंपल ही दिला दो, मतलब क्यों आप, लेकिन नहीं वो नहीं मानते, मतलब उनका अपना अलग ही चलता है। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं यही लो, और उनका कहना भी ठीक ही था क्योंकि ना देखो जो नॉर्मल मशीन थी ना वो भी चार हज़ार साढ़े चार हज़ार तक की आई रही थी। अब फिर वो ले आओ और अपन आज लाएंगे, दो महीने बाद ख़राब हो रही है, क्या मतलब है यार, ले लेके घूमते रहो फिरते रहो। और ये काफ़ी मतलब हैवी, मतलब टेलरिंग पर्पज़ से बनाई गई है, काफ़ी हैवी वर्क के लिए, मतलब मशीनरी काफ़ी अच्छी खासी यूज़ करी है इसमें ताकि काफ़ी टाइम तक इसको यूज़ किया जा सके, लॉन्ग टाइम तक। तो फिर क्या है मतलब, तो फिर यही वाली दिला दी उन्होंने। और बस इसके जो भी सामान वगैरह कसने हैं वो कर लगा रही हूँ मैं इनको, और वो सिखा रहे हैं ताकि मैं मेरे को भी थोड़ा पता चले कि कौन सा सामान किधर लगाना है करना है। तो बस वो बताते जा रहे हैं और मैं इसको लगा रही हूँ। भाई मैं तो, और यार मेरा ना मशीन से थोड़ा स्पेशल पर्सनल कुछ भी मान लो आप मतलब ऐसा लगाव रहा है, लेकिन मुझे मौका नहीं मिला कभी नई मशीन के साथ। देखो जब मेरी मम्मी के पास जो मशीन है ना, उसे तो मैं मूडी मशीन कहती हूँ भाई साहब। मतलब पहले हाथ भगवान को याद करती हूँ, बाद में उसको चलाती हूँ। मतलब कब वो सही टाका देगी कब ख़राब, ईश्वर जानता है ना। बहुत बार सही करवा लिया, सही भी नहीं हुई तो और नई लाना कभी हुआ भी नहीं। बात कभी पैसे की नहीं होती, पता नहीं किसी चीज़ का वो क्या बोलते हैं, वो क्या बोलते हैं सहयोग ही नहीं बन पाता है, वो वाली बात हो जाती है ना। कभी पैसे होते ना तभी छोटी चीज़ नहीं आ पाती, कभी पैसे नहीं होते ना तो कभी बड़ी चीज़ भी इंसान ले ही आता है ना, इत्तेफाक वाली बात हो जाती है। तो वो लाना हुआ ही नहीं घर में कभी। और एक बार हम गाँव रहते थे तो वहाँ पे जो मेरी काकी है, रियल काकी, वो सिलाई वगैरह उनको तो आती है तो वो करते हैं। तो उनको तो उनके दहेज में बिल्कुल नई मशीन मिली थी मतलब मशीन चलने में आवाज़ भी नहीं करती थी, ये सब था। तो थोड़े टाइम हम वहाँ रहे थे तो मैं उनको देखा करती थी अक्सर सिलते हुए ये सब। तो मुझे कोई आता वाता नहीं था, लेकिन ये छोटा मोटा कुछ सिल रहे हैं, सीख रहे हैं तो मेरा मन करता था कि मैं उसको हाथ लगाऊँ करूँ। लेकिन यार बड़े लोगों को हमेशा ये डर लगता है कि यार छोटा बच्चा मतलब कुछ कर देगा, नहीं हो, ख़राब नहीं हो जाए ना, सभी को रहता है यार डर, मुझे भी रहेगा, है ना। तो वो अपनी जगह सही थी, तो इस वजह से वहाँ भी कभी हो नहीं पाया। और इधर मैं आई फिर शादी के बाद, तो फिर मम्मी ने इसलिए नहीं दी, भाई ससुराल में ऑलरेडी है और तू कोई इतना स्पेशल करती नहीं है मशीन में, देख के तुझे क्या करूँ, हाँ तेरी सासू माँ के पास है। लेकिन हमारी जो मशीन है ना सासू माँ के पास लगभग थर्टी फाइव ईयर्स ओल्ड है। दो तीन बार इसको अभी रिसेंट में सही भी करवाया है। और भाई साहब मतलब चलते चलते मूड ही कह लो यार। और यार मशीन ये पार्ट्स है ना तो हो ही जाता है। बट यार मुझे ये था कि यार मशीन मुझे पर्सनल चाहिए यार, है ना। काफ़ी दिनों से मेरे दिमाग में उधेड़ बुन चली रही थी यार कि यार मतलब <laughs> इतना सा तो ड्रीम है, मतलब छोटा सा इतनी बात है कि यार मशीन ही तो चाहिए अपनी। भले मैं कुछ नहीं करूँगी इससे, बस मुझे चाहिए थी, मेरे कुछ भी करूँ, मैं पर्सनल करूँ, इधर ऊपर ही कर लूँ, मुझे किधर जाना नहीं पड़े ये सब। तो फाइनली ले ही यार, सोच साच के ना कैसे भी बस मैंने ख़रीद ली। तो वही बात है, अब मैं इसमें धागा वागा लगा रही हूँ। ये सिंपल ही है, जैसे अपन उसमें लगाते हैं ना, सेम वही प्रोसीजर है, इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं लगा मेरे को। तो ये इजी है सब, इसमें धागा वागा पिरोना करना और ये डाल दूँगी और मैं सिल के भी बताऊँगा बताऊँगी आपको, बढ़िया चल रही थी। जो ये हैंडल था ना, थोड़ी देर जब मैंने लगाया था ना तो थोड़ा अटक रहा था, फिर बाद में मेरे हस्बैंड ने इसको पाने से अच्छे से कस दिया था, तो फिर ये अच्छे से चलने लग गई। और इसका ना बॉक्स प्रिपेयर करना पड़ेगा लकड़ी का, ताकि हम इसको कहीं पे भी उठा ले, कर ले, रख ले, बिल्कुल आसान रहे, कन्वीनियंट रहे। तो बस फिर क्या है यार मतलब। और ये धागा वागा डालना तो थोड़ा मुश्किल काम ही मानो यार, मतलब आंखों पे तो पहले ही चश्मा चढ़ रहा है, कभी भी तो एक बार में डालने में आ जाए और कभी कभी तो गई तो गई समझो, है ना, होता ही है। तो इसके अंदर बॉबिन वगैरह तो पहले से ही लगी हुई आई थी, धागा भी डाला हुआ आया था उसके अंदर। तो बस ये देखो मैं आपको सिल के बताती हूँ इसमें। तो ये हैंडल ना थोड़ा थोड़ा अटक रहा था जब मैंने लगाया, फिर मेरे हस्बैंड ने बिल्कुल सही लगा दिया। ये देखो आप, है ना, और बड़ी मस्त चल रही है यार, नई नई मशीन एकदम मज़ा आ गया आज तो, मतलब चला के। मुझे इधर से ना इसका ये धागा सेट करने का है कि मोटा चाहिए, पतला चाहिए, किस नंबर पे, फाइव तक नंबर बने रहते हैं ना, बस वही वही वैसे ही नंबर दे रखे। इधर सेट कर लो इसको और अपने यूज़ कर लो बस।
तो बस ये देखो मैंने आपको बता दिया है यहाँ पे, ये देखो सही आ रहा है धागा इसका दोनों तरफ़ से। और इसमें ना एक सिस्टम और बता रहे थे मेरे हस्बैंड, इसको ना तुम इधर जो साइड में एक बना हुआ है ना पत्ती सी, इसको नीचे कर दो ना और फिर चलाओ ना तो मशीन उल्टी चलने लगेगी, मतलब कपड़ा अपनी तरफ़ आने लग जाएगा। ये देखो यहाँ पे, ये मेरे को बता रहे थे कि ऐसे भी हो जाता है इसमें, तो मैंने ऐसे भी चला के देख लिया। फाइनली मशीन काफ़ी अच्छी है, मतलब डेमो मैंने इसका पूरा कर लिया है, देख लिया है, दुकान वाले ने भी दिखा दिया था डेमो। तो ओवरऑल मैं तो इसका रिव्यू मतलब बढ़िया ही है। मशीन मतलब साढ़े चार हज़ार में भी नॉर्मल आ रही है तो छः हज़ार तो फिर ठीक ही है ना, कोई दिक्कत तो है ही नहीं। मतलब उसमें आपको टेलरिंग साढ़े चार से और छः के बीच में आपको मतलब छः तक आ जाओ तो आपको टेलरिंग रेंज की मशीन मिल जाती है, तो फिर और क्या चाहिए, ठीक ही है। बस फिर एक्स्ट्रा सामान लो तो तो फिर कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा पड़ जाती है, है ना। तो ये बस मैंने पूरा सेट वेट, ये इधर धागा भरना सिखा रहे हैं मेरे को कि ऐसे करके तुम धागा फिल कर सकती हो। तो उस वाली में तो है ना यार, मतलब जुगाड़ से ही करते थे, उसका ये है नहीं वाला धागा सेट करने वाला। और मैंने देखा यार ये जनरली मतलब कुछ मशीनों का तो हो ही नहीं पाता, ये कुछ ख़राब हो जाता है, कुछ हो, किसी में रह जाता है ना, धागा सेट करने वाले की प्रॉब्लम होती है। मतलब ये भरने वाले की नहीं भरेगा तो कोई जुगाड़ से भर लेंगे, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। तो ऑल ओवर मुझे तो मशीन काफ़ी बढ़िया लगी। ये मैंने पूरा आपको बता दिया है unboxing करके भी और सिल के भी बता दिया है। और इससे रिलेटेड जब आप काम करूँगी, यूज़ में लूँगी तो और पता चलेगा इसके बारे में, तो जो भी होगा आपको मैं बताती रहूँगी। तो बस फिर क्या है, इन डिब्बों को डालो, दिवाली में बेचने के काम आएँगे, है ना। तो बस घर में डिब्बे डिब्बे होते जा रहे हैं, दिवाली में निकलेगा पूरा कबाड़ी। देखो यार जो मशीन ये डिब्बा है ना, इसके ऊपर तो लिखा है umbrella sewing machine, और जो मशीन है ना उसके ऊपर लिखा है भगवान, मतलब प्रिंट। तो यार वीडियो आज यहीं के लिए पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। सभी का धन्यवाद।